नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. चलिए जानते हैं आज 25 जुलाई तारीख के उन ऐतिहासिक और खास खबरों के बारे में जो घटित तो इतिहास में है, लेकिन आज भी वे घटनाएँ हमारे बीच एक अलग पहचान रखती हैं। 25 जुलाई भारतीय लोकतंत्र का एक खास हिस्सा है। इसी तारीख पर भारत को अपनी पहली महिला राष्ट्रपति मिली थी। PRATIBHADEVISINGHPATIL ने 25 जुलाई 2007 को भारत के बारहवें राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली। उन्होंने 25 जुलाई 2007 से 25 जुलाई 2012 तक राष्ट्रपति की कुर्सी संभाली। राष्ट्रपति बनने से पहले कांग्रेस की सरकार ने PRATIBHADEVISINGHPATIL को 2004 में राजस्थान का राज्यपाल बनाया था। वह 2007 तक राज्यपाल रही। राष्ट्रपति बनने से पहले PRATIBHADEVISINGHPATIL राष्ट्रीय राजनीति की चर्चा में नहीं रही, लेकिन उनका राजनीतिक सफर काफी लंबा रहा। महाराष्ट्र में जन्मी PRATIBHADEVISINGHPATIL मात्र 27 साल की उम्र में कांग्रेस के टिकट पर उन्नीस सौ बासठ में जलगांव विधानसभा क्षेत्र से विधायक बनी और महाराष्ट्र विधानसभा में चुनकर आई। उसके बाद वह चार बार विधायक बनी और इस दौरान वह कई विभागों में मंत्री रही। पाटिल 1985 से 1990 तक राज्यसभा सदस्य भी रही। उसके बाद उन्नीस सौ इक्यानवे में 10वीं लोकसभा चुनाव में अमरावती से सांसद भी बनी। 1 जून 2019 को Pratibha Patil को विदेशियों को दिए जाने वाले मैक्सिको के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार ऑर्डर ऑफ एजेटिक ईगल से सम्मानित किया गया। Pratibha Patil ये पुरस्कार पाने वाली भारत की दूसरी राष्ट्रपति बनी। इसके पहले यह सम्मान राष्ट्रपति एस राधाकृष्णन को दिया गया था। 25 जुलाई की तारीख विज्ञान के लिए एक उपलब्धि मानी जाती है। दरअसल आज ही के दिन पहले टेस्ट ट्यूब शिशु का जन्म हुआ था। इंग्लैंड के ओल्डहैम शहर में 1978 में दुनिया की पहली आईवीएफ शिशु लुई ब्राउन का जन्म हुआ। करीब 2.5 किलोग्राम वजन की लुई ब्राउन आधी रात के बाद सरकारी अस्पताल में पैदा हुई थी। यह प्रणाली दुनिया भर के निसंतान दंपतियों के लिए एक वरदान साबित हुई और लुई के जन्म की खबर फैलते ही अकेले ब्रिटेन के ही करीब 5000 दंपति ने इस नई प्रणाली के जरिए संतान प्राप्ति करने की इच्छा जाहिर की। आज यह पद्धति भारत सहित दुनिया भर में प्रचलित है और हर दिन हजारों महिलाएं इसके जरिए गर्भ धारण कर रही हैं। इजराइल और जॉर्डन के बीच 46 वर्षों से चल रहा युद्ध 25 जुलाई को ही हुआ था समाप्त। 1945 में द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद उस समय का ब्रिटिश संरक्षित क्षेत्र फिलिस्तीन को विभाजित करके इजराइल का निर्माण किया गया। विश्व युद्ध के दौरान यूरोप में विस्थापित हुए यहूदियों को यहाँ बसाया गया तथा वर्ष 1947 में इजराइल एक स्वतंत्र देश बना। जॉर्डन और इजराइल दोनों देश एक लंबी भौगोलिक सीमा साझा करते हैं तथा वर्ष उन्नीस में संयुक्त राष्ट्र द्वारा प्रस्तावित बंटवारे को जॉर्डन ने स्वीकार कर लिया था। इजराइल के गठन के बाद ही वर्ष 1948 में अरब देशों ने संयुक्त रूप रूप से इजराइल पर आक्रमण कर दिया तथा जॉर्डन भी इस आक्रमण का हिस्सा था। युद्ध के बाद जॉर्डन ने पूर्वी जेरूसलम तथा वेस्ट बैंक पर कब्जा कर लिया। वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में हुए तीसरे अरब इजराइल छह दिवसीय युद्ध में इजराइल की जीत हुई तथा गाजा पट्टी, वेस्ट बैंक तथा पूर्वी जेरूसलम पर इजराइल का पुनः अधिकार हो गया। बाद में फिलिस्तीन के हक में जॉर्डन ने इजराइल से बातचीत के माध्यम से समझौता करने का प्रयास किया, परंतु इसका कोई हल नहीं निकल सका। अंततः 25 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को संयुक्त राज्य अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन डीसी में हुए समझौते के बाद जॉर्डन इजराइल के बीच 1948 से चली आ रही लड़ाई का अंत 46 वर्षों के बाद हुआ और शांति स्थापित हो सकी। 25 जुलाई को पहली बार भारत में नौका प्रतियोगिता का आयोजन हुआ था। भारत में पहली नौका दौड़ प्रतियोगिता 25 जुलाई 1813 में आयोजित की गई थी। यह नौका दौड़ प्रतियोगिता कोलकाता में आयोजित की गई थी। आज हुआ था भारतीय राजनीति के प्रसिद्ध राजनेता और पूर्व लोकसभा अध्यक्ष somnathchatterjee का जन्म। 25 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस को दिवंगत somnathchatterjee का जन्म बंगाली ब्राह्मण परिवार में असम के तेजपुर में हुआ था। somnathchatterjee को देश की वामपंथी राजनीति के पुरोधा एवं शिखर स्तंभ भी कहा जाता है। भारत के संसदीय इतिहास में उन्हें 10 बार सांसद बनने का गौरव हासिल है। वह 2004 से 2009 तक चौदहवीं लोकसभा के अध्यक्ष थे। बतौर लोकसभा अध्यक्ष somnathchatterjee ने सरकारी पैसों से सांसदों के चाय पानी पर रोक लगा दी थी। somnathchatterjee ने ही दबाव डाला था कि अगर कोई सांसद विदेशी दौरे पर जाता है और उसके साथ उसके परिवार वाले भी जाते हैं तो परिवार वालों का खर्चा सांसदों को ही वहन करना होगा। हालांकि लगभग दो वर्ष पहले पूर्व लोकसभा अध्यक्ष somnathchatterjee ने नवासी वर्ष की उम्र में अक्टूबर 2018 में दुनिया को अलविदा कह दिया था। तो यह थी 25 जुलाई से जुड़ी इतिहास के पन्नों से कुछ खास खबर। धन्यवाद।